गाजीपूर बॉटपा प्रोटशन कारियों ने किया हंगामा राद भर लगते रहे किसान आंदोलन के नारे जादा तर प्रोटशन कारियों की वापसी से घबराय नेता सिंगो गाजीपूर टिक्री बॉटपा भारी फोर्स तेनाथ किसी भी वक्त बड़ी कारवाई कर सकती है पुलिस दिल्ली कूच कर सकते हैं भारी संख्या में किसान मुजफर नगर में महा पंच्वायत के बाद कूच करने की आशोगा मुजफर नगर में भर्टे किसान यूनियन ने र्यात भर कराए अनाउंस्मेंट किसानों को दिल्ली कूच करने के लिए कराई मुणादी गाजिपूर बॉठर पर आधी रात से पहुंचने लगे किसान अलग-अलग गाउं से धन्ना स्थल पहुंच रहे हैं किसान किसान अंदोलन को तालान खाप कर समर्थान मेरट से आज शाम तक 10,000 किसानों के पहुंचने का दावा आज किसान नेताओं की क्राइम ब्रांच पे होगी पेशी छे किसान नेताओं को दिल्ली क्राइम ब्रांच ने भेचा नोटिस इसान नेता, पुटा सिंग, बुर्जगिल और दर्शिनपाल सिंग और राकेश टिकेट, दिल्ली पूलिस के सामने होंगे पेश, सरवन सिंग, पंधेर और सतनाम पंदू को भी नोटिक्स खिसान अंदोलन पे टिकेट के गाऊं में आज होगी महा पंचायत, सुबह ग्यारा बजे महा पंचायत में जुटेगे कई गाउं के लोक जाजियबाद प्रशासन के खिलाब सुप्रिम कोर्ट जाएंगे राकिश टिकेट धर्ना खत्म करने के प्रशासन के आदेश के खिलाब सुप्रिम कोर्ट में दायर करेगे याचिका गाजीपुर बॉड़ब पर राकिश टिकेट ने सरकार को दी च्यताव नहीं कहा सरकार अगर कानून वापस नहीं लेगी तो यही फांसी लगा का बर जाओंगा रशासन को किसान नेता राकिश टिकेट की च्यताव ने कहा गोली चलानी है तो चलाओ हम यहीं मरेंगे हम कहीं नहीं जाएंगे गाजीपूर बॉटर पर राकिष्टिकेट के मंच के पास संगामा राकिष्टिकेट ने एक शक्स को मारा थपड़ गाजीपूर बॉड़र पर राकिश टिकेट की उनका बीपी बढ़ा मंच पर डॉक्टर से टिकेट का हेल्थ चेक अप दिया किसान अंदोलन को लेकर लखनाओं में सीम योगी आदितनाथ की बड़ी बैठात मुखिल सचिफ समेथ कई बड़े अधिकारी रहे मौचो 26 जनवरी की घटना के बाद योपी सरका सक्त सूत्रों के मुताबिक सीम योगी आदितनाथ ने अधिकारीों को गाजीपूर बॉडर से धरना खत्म कराने का दिया आदेश गाजीपूर बॉडर खाली कराने का आदेश दिया कहा रात तंधरना स्थाल खाली करेंगे वरना पुलिस बल का प्रियोप करेंगे गाजीपूर एडियम और एसपी ने टिकेट फर नोटिस के बारे में ज़ानकारी दी टिकेट ने कहा कि मैं सरिंडर नहीं करूँगा गाजीपूर बॉडर गाजीपूर बॉडर दोलो तरफ से बंद किया गया प्रिशासन ने लोगों को गाजीपूर की तरफ ना जाने की सल्ठा दे गाजीपूर बॉटर पर धारा 133 भी लागो कर दी गई है बॉटर पर वजर वाहन को भी तैनात किया गया गाजीपूर बॉटर पर गाजेबाद नगर निगम की तरफ से दी गई सुविधाएं हटाई गई नगर निगम ने सफाई कर्मी पानी और टॉयलेट की सुविधा को हटा दिया है राजीपूर में धरना खत्म करने पर बोले भारतिय किसान यूनियन के अध्याक्ष नरेश्ट कैत कहा सारी सुविधाएं मंद पूरी के बाद भी धरना नहीं चल सकता है यूपी के ADG Law and Order प्रिशान कुमार का बड़ा बयान कहा दिली हिंसा के आरूप्यों को यूपी में नहीं आने देंगे सिंगू बॉटर पर भी किसानों के टेंट उखडने शुरू हो चुकी है तिरंगी के अपमां झ ses असली किसान नारास धिरी बॉटर पाय अक्षिन की तयारी में पोलीस बॉटर पार वुटर कैनन के साथ भरी संख्या में पेरी मिलिटरी फोर्स तेनात की गई दिली के बुराडी मैदान को किसानों ने किया खाली पुलिस ने करीब फंद्रा फर्जी किसान और दंगाईओं को हिंसा मीशामिल पूरी के आरूप में हरा सकने लिया है ब्लाक मेलिंग पर उत्रे फर्जी किसान भटिंडा के विरक खुर्द गाओं के पंचायत ने किसान आंदोलन में शामिल नहीं होने पर 15 सो रुपे फाइन लगाने का तुगला की फर्मान जारी गिया 26 जट्वरी को हिंसा मामने में दंगाईयों पर देश द्रोह का के से पोलिस ने 44 लोगों को इखिलाफ लोकाउट नोटिस जारी गिया किसान संगठा एंद बीके यू मान भी आंदोलन से हुआ अलग अध्याक्ष गुनी प्रिसाथ ने चड़ूनी टिकेट दर्शनपाल और योगी द्रियादब को जेल में बंद करने की अपलिल की बत्वा में धरने पर बैठे किसानों का अंदोलन खत्म हुआ दियेम स्स्पी से बादश्वीत के बाद किसानों ने खत्म किया धरना दिली में हिंसा के बाद अब शाहजापूर बॉडर भी होगा खाली किसान महापंचायत के नेता रामपाल जाट ने शाहजापूर बॉडर को खाली करने का फैसला किया अबिसान नेता गुर्णाम सिंग चड़ूनी ने सरकार को दीच्वेताब ने कहा ऐसे आंदोलन को कुचलना ठीक नहीं जप्ता का सांस है तब तक लड़ते रहेंगे दो और किसान संगतोलन ने वापस लिया आंदोलन बिके यू एकता और बिके यू लोगशक्ती की नेताओने क्रिशी मंत्री नरींद सिंग्तोमर से की मुलाकार लाल के ले से दो एतिहासिक कलश गायब ध्वज की नीचे से रखे गए थे दोनों कलश आज से शिरू मोगा संसेट का बजट सर्त्रे सुबह ग्यारा बजे राश्पती रामनात पोविंद देंगे अपना अभिभाशन राश्पती के अभिभाशन का भषकार करेगी कॉंग्रेस सोलहा दूसरे दलों की साथ आने का दिया दावा कॉंग्रेस ने सरकार पर लगाया कृशी कानूनों को जबरन पास कराने का आरूप आयोध्या की नई मस्जित पर OVC की जहरीले बोल कहा आयोध्या की नई मस्जित में नमाज पढ़ना हराव पाहुबली विधायक मुक्तार अंसारी को प्यागराज की स्पेशल MP MLA कोट से छटका वीडियो कॉंफरेंसिंग के जरिये मुकदमे की सुद्वाई की अपरी खारिच जमानत पर रेहा हुए कॉंगिस नेता नसीमुद्दीन सिद्धी की पाठी नेताओं ने किया स्वागत मंत्री स्वाति सिंग पर अभधरी टिपड़ी के मामले में जेल गए थे नसीमुद्दी योगी सरकाव वापस लेगी वेपालियों पर दर्ज केस लॉकडाउन उलंगन की मुकदमों से मिलेगा चुटकारा कानून मंत्री ब्रिजेश पाठक ने प्रमुख सचिफ को दिये निर्देश AI MIM के पांचों विधायकों ने सीम नितीश कुमार से की मुलाकात सभी विधायकों के जेडियू में शामल होने की चर्चा तेज बिहायर में 50 पार के कर्मियों को जबरन रिटायमेंट की फैसले का विरूत तेज सचिफवाली सेवा संग और बिहार पुलिस मेंस एसोसियेशन ने सरक पर उतरने की धम की थी जबरन रिटायमेंट के मुद्दे पर आरजेटी ने सरकार पर बोला हमला तेजस्वी आदब दे सरकार के फैसले पर उठाय सबार पद्धि प्रिदेश में सहिकारी संस्ताओं के अध्यक्ष बन सकेंगे सांसत विधायक शिफरात सरकार के नए सेरे से उन्होंने अध्यदेश जारी किया पद्धि प्रिदेश में नगने निकाय चुनाप को लेका बीजोपी की तैयारी चुनाप संचालन समीते की बैठेक में बना ब्ल्यूप्रिंट, उमीदबारों की उम्र और जिताओं चेहरों पर चर्चा हुई महराश्च के कोलहपूर से फ्लाइट के जरीए जयपूर लाया गया कुक्याद गैंस्टर पपला गुर्जर आज पुलिस ले जाएगी बहरोर आंचुला का इनामी बदवाश का पपला बहरोर थानी पर हमला कर साथियों ने पपला को छुगाया था